नमस्कार, स्वागत है आपका Aastha films पर। दोस्तों, हमारी हिंदी फिल्मों में जिस तरह से खलनायक अभद्र और गलत कर्म करते दिखाए जाते हैं तो कभी-कभी कुछ क्षणों के लिए हम परेशान भी हो जाते हैं। लेकिन आप एक बार कल्पना कीजिए, अगर ऐसे विलेन इन फिल्मों में ना होते तो शायद ही हम फिल्मों को इतनी गहराई से देखते। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने जा रहे हैं Bollywood के एक ऐसे ही नाइन्टीज़ के खूंखार विलेन की, जिसने अपनी विलनी से तो एक अच्छी पहचान बनाई ही, इसके साथ ही लोग इनकी फिल्में देखकर खूब डरे भी। इनके पर्दे पर एंट्री करते ही म्यूजिक भी एक अलग रुख ले लेता था। जी हां, हम बात कर रहे हैं Rami reddy की।
तुम हमारे पास आ तो गए हो, मगर एक बात सुन लो, हमारी फौज में जो भी आता है वो वापस नहीं जाता। जिस पल भी तुम्हारे दिमाग में गद्दारी का ख्याल आया, दूसरे ही पल तुम जिंदा नहीं रहोगे। इस आदमी ने पूरी बात नहीं बताई होगी, और बताता भी कैसे, इसके पास सांस ही नहीं बची थी। मगर पूरी बात मैं बताता हूं। कल डेप्यूटी होम मिनिस्टर मारा जाएगा। क्यों मरेगा ये तुम्हारे लिए जानना जरूरी नहीं है।
दहशत का दूसरा नाम था Rami reddy. नाइन्टीज़ के दौर की फिल्मों का एक जाना पहचाना चेहरा था। ऐसा विलन जो विलेन लगता भी था, जिसके पर्दे पर महज मौजूदगी भी लोगों की सांसें अटकाने के लिए काफ़ी थी। ये वही शख्स है जिसने पर्दे पर बेशुमार डराया है। ये वो दौर था जब विलेन का विलेन लगना भी बहुत ज़रूरी हुआ करता था। आज जैसा नहीं कि हीरो विलेन में कोई फ़र्क ही नहीं होता, बल्कि आजकल तो वैसी फिल्में ही बेहद कम दिखती हैं जिनमें हीरो के मुकाबले एक शैतानी किरदार फिल्म की पहली ज़रूरत हुआ करता था। अस्सी नब्बे के दशक का दौर हिंदी सिनेमा के बदले का दौर था। ज़्यादातर फिल्मों में एक सेट पैटर्न हुआ करता था। एक हैवान सा आदमी या तो हीरो के बाप का खून करता था या फिर उसकी बहन का बलात्कार। पूरी फिल्म में ये आदमी अपनी जलील हरकतों से हीरो पर हावी रहता था। हीरो का काम सिर्फ इतना होता था कि वो क्लाइमैक्स में विलन को हराकर अपना बदला पूरा कर ले। फिल्मों में इस तरह से एक से बढ़कर एक बुरे काम करने के लिए इंसान वैसा ही लगना भी जरूरी था। Rami reddy जी इन सभी कामों के लिए बिल्कुल फिट थे। इनका पूरा नाम है Ganga sani rami reddy. दरअसल इन्हें बाबा नायक के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो हम सभी ने रातों को घर से चोरी से निकलकर इनकी फिल्में खूब देखी हैं। इनका अभिनय इतना सशक्त होता था कि कुछ भी ना बोलने पर लोग इनसे सहम जाते थे, जिसका उदाहरण फिल्म दिलवाले है। इनका जन्म एक जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश के वाल्मीकिपुरम में हुआ था। इन्होंने हैदराबाद के उस्मानिया यूनिवर्सिटी से जर्नलिज्म की डिग्री भी प्राप्त की। उसके बाद इन्होंने लोकल न्यूज़पेपर में नौकरी भी की, लेकिन Rami reddy का मन नौकरी में नहीं लगता था। इसी दौरान इनकी मुलाकात तेलुगु फिल्मों के प्रोड्यूसर यम श्याम प्रसाद रेड्डी से हुई, जो कि अपनी फिल्म अंकुशम बनाने की सोच रहे थे और उन्हें इस फिल्म में खलनायकी के रोल के लिए एक नए चेहरे की आवश्यकता थी। इनसे मिलने के बाद श्याम प्रसाद रेड्डी ने खलनायकी का वो रोल इन्हें ही ऑफर कर दिया और वहीं Rami reddy जी भी ये रोल करने के लिए तैयार हो गए। Rami reddy की सफलता की ये पहली सीढ़ी थी। इस फिल्म में खलनायकी का ज़बरदस्त किरदार निभाने की वजह से Rami reddy काफ़ी चर्चित हो गए और इस फिल्म में अपने इस किरदार की वजह से इन्हें साउथ फिल्म इंडस्ट्री की तरफ से बेस्ट विलेन का डेब्यू अवार्ड भी मिला। Rami reddy जी ने उन्नीस सौ नवासी की फिल्म अंकुशम में काम करने के बाद कई तेलुगु व तमिल भाषा की फिल्मों में काम किया। फिल्म अंकुशम की इतनी बड़ी सफलता के बाद इसे हिंदी में भी सन उन्नीस सौ नब्बे में प्रतिबंध नाम से बनाया गया था। इसी फिल्म से तेलुगु सुपरस्टार चिरंजीवी ने Bollywood में एंट्री भी की थी। इस फिल्म की कहानी एक ईमानदार पुलिस इंस्पेक्टर की कहानी है जिसकी ज़िंदगी एक गैंगस्टर ने झंड करके रखी है। गैंगस्टर जिसका नाम है स्पॉट नाना, जो कि पुलिस वालों के साथ दो ही काम करता है, मूवमेंट यानी ट्रांसफ़र, स्पॉट यानी कि जहां दिख जाए वहीं खलास। Rami reddy की फिल्म प्रतिबंध हिंदी सिनेमा की पहली फिल्म थी। इसके बाद इन्होंने कई हिंदी फिल्मों में यादगार किरदार निभाए, जिनमें फिल्म वक्त हमारा है को कौन भूल सकता है, जिसमें अक्षय कुमार और सुनील शेट्टी भी हैं। इसमें Rami reddy जी ने कर्नल चिकारा का बहुत ही शानदार किरदार निभाया है। Rami reddy ने Bollywood में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया, जिनमें वक्त हमारा है, ऐलान, दिलवाले, खुद्दार, अंगरक्षक, आंदोलन और रंगबाज जैसी फिल्में शामिल हैं। इनकी फिल्म आंदोलन तो आपने देखी ही होगी, जिसमें पहले दिव्या भारती भी होने वाली थी, लेकिन दिव्या जी की असामयिक मौत हो जाने की वजह से इनकी जगह ममता कुलकर्णी ने ले ली। इस फिल्म में Rami reddy ने बेरहम गुंडे बाबा नायक का किरदार निभाया है। बाबा नायक जो कि उद्योगपति की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, जैसे कि यूनियन लीडर का मर्डर करने से लेकर बस्ती में हिंदू मुस्लिम दंगा करवाने तक कुछ भी कर सकता है। Rami reddy ने फिल्मों में ज़्यादातर नेगेटिव किरदार ही निभाए हैं, जो कि दर्शकों ने काफ़ी ज़्यादा सराहे। एक समय ऐसा भी था कि Rami reddy द्वारा निभाया गया हर एक किरदार सफल हो रहा था और उस सफलता के साथ ही अपना काम कर ही रहे थे कि इन्हें लीवर की भयंकर बीमारी हो गई और इस भयंकर बीमारी ने इनकी अच्छी खासी ज़िंदगी को तबाह करके रख दिया। अब तो इन्हें ऐसा लग रहा था कि ज़िंदगी उजड़ गई हो। इन्होंने अपने आप को फिल्म इंडस्ट्री से दूर कर लिया और अकेले ही रहने लगे। Rami reddy की फेफड़ों की तो बीमारी चल ही रही थी, उसी समय इन्हें किडनी की भी समस्या हो गई। बस इसी कारण से इनकी सेहत काफ़ी तेज़ी से गिरने लगी। अपने आखिरी वक्त में तो ये सिर्फ हड्डियों का ढांचा ही रह गए थे। अब तो किसी व्यक्ति को ये यकीन नहीं हो रहा था कि जिस व्यक्ति के पर्दे पर एंट्री करते ही लोग कांप जाते थे, वो अब सिर्फ हड्डियों का ढांचा रह गया है। और फिर अपनी इस बीमारी के चलते चौदह अप्रैल सन दो हज़ार ग्यारह को हैदराबाद के एक प्राइवेट अस्पताल में इनकी मौत हो गई। Rami reddy जी भले ही फिल्मी पर्दे पर खलनायक ही बने हो, लेकिन असल ज़िंदगी में ये स्वभाव के बहुत ही अच्छे इंसान थे।
नाइन्टीज़ के सिनेमा के शौकीन लोगों के जहन से Rami reddy का नाम निकल जाना नामुमकिन है। इसकी सबसे बड़ी वजह है इनकी डायलॉग डिलीवरी। आपको बता दें, शुरुआत में हिंदी फिल्मों के निर्देशकों ने इनकी आवाज़ को डब करवाना चाहा, लेकिन जैसे ही फिल्में सफल होनी शुरू हुईं, निर्देशकों ने अपना फैसला बदल दिया। इनके द्वारा निभाया गया हर एक किरदार हम सभी लोगों को हमेशा ही याद रहेगा। तो दोस्तों, ये कहानी थी नाइन्टीज़ के उस कलाकार की जिसने पर्दे पर आकर हम सभी लोगों को खूब डराया और अपने अभिनय से एक अलग ही छाप छोड़ी। तो आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ को नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सकें। धन्यवाद।